हेलो फ्रेंड आपका अपने चेनल लान श्टेचिंग में स्वागत थे आज हम ब्लोज का डिजाइन बनाने जा रहे हैं इसके लिए देखें हमने मोडे को काट लिया है ऌपर से हम सबम्ह दोइंच गले के लिए और गले की डीपनस हम शाहले काट लिया है और यहां पर देखिए ब्लॉज के कपड़े को अच्छी तरह से फैला लेंगे उसके उपर हम अस्तर के कपड़े को फैलाएंगे हर जगा पीन अटेच कर लेंगे और अब हम उपर से गले की सिलाई लगाएंगे तो देखिए हमने गले की सिलाई लगा लिया है अस्तर और ब्लॉज के कपड़े को मिलाते हुए हम नीचे भी सिलाई लगा लेंगे यहां पर बीच के गले के कपड़े को काटकर निकाल लेंगे हलका हलका कट पूरे गले पर लगा लेंगे और अब हम इसे पलट लेंगे अच्छी तरह से पलटने के बाद उपर से हम गले की सिलाई लगा लेंगे और फिर जो लोग हमारे चैनल पर नहीं है या फिर जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सस्काइब ने किये सस्काइब कर लिजे बेल आइकन को भी जिरू प्रेस करें ताके मारे हर वीडियो का रोटिफिकेशन आपको मिलती रहे वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक जिरू करें यहाँ पर देखिए अस्तर और ब्लोज की कपड़े को मिलाते हुए हम चारो तरफ शिलाई लगा लेंगे और यहाँ पर देखिए हमने एक इंच का पट्टी ले लिया है और इसे इस तरह से मोड़ते हुए हम लोरी की तरह सिलाई कर लेंगे यह देखिए इस तरह से तो देखिए हमने सिलाई कर लिया है और अब हम देखिए इतना लंबाई में हम इसे काट लेंगे यह लंबाई करीब शाहे 3 इनिजिक है और यहां पे इस तरह से हम मोडते उपसी हम सिलाई लगाते जाएँगे जिदे इस तरह से मोडैं और सिलाई लगाते जाएँगे तो सभी पिसकोब नहीं इस तरह से बना लिया है अब हम देखे 20 सेंटर कर लेगे और 20 सेंटर से हम इस तरह से निसान लगा लेगे और अब हम देखे उपर से इसको अटेज करते जाएंगे यह देखे इस तरह से तो देखे हमने अटेज कर लिया है और दुसरे तरफ से हम चवकोर कपडा लिए हैं दो कलर में और इसे तिर्बूज बना लेंगे और दोनों को एक दुसरे को पर इस तरह से रखेंगे कि दोनों कलर जनाएं दिखती रहें यहां पर देखिए हम इसे बहुत सारे पीस बना लिए और इसे अटेज कर लेंगे इस तरह से देखिए तो देखिए मैं इस तरह से टेज कर लिया लगा लेते हैं हम अधर साइड से लगा लेते हैं ऑफिर हम उधर दूसे साइड से भी लेस लगा लेगे अ तो यह देखिए इस तरह से हमने लेस लगा लिया है यहां पर नीचे का दोनों प्लेट बना लेंगे तो देखिए हमारा ब्लॉड डिजाइन बनकर त्यार हो गया आपको यह डिजाइन कैसा लगाने चे कमेंट बोक्स में लिखेगा और पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज